कभी कभी लगता है कि अपन ही भगवान है।
दोस्तों नवाजुद्दीन इज बैक, बट इस बार वो कोई गैंगस्टर नहीं बल्कि एक कॉप के रोल में है और साथ ही Radhika Apte ने भी घर वापसी की है ऐसा कह सकते हैं, क्योंकि ये दोनों नेटफ्लिक्स पर आने वाली न्यू मूवी में नजर आने वाले हैं। दोस्तों अभी कुछ देर पहले ही raat akeli hai मूवी का ट्रेलर रिलीज हुआ है और दोस्तों इतना ज़बरदस्त ट्रेलर है कि क्या बताऊँ। नवाजुद्दीन भाई और Radhika Apte का परफॉर्मेंस तो बस पूछो ही मत, क्या दमदार एक्टिंग दिखाई दे रही है। साथ ही ऐसे ऐसे एक्टर्स दिखाई दे रहे हैं कि आपको इन्हें ट्रेलर में देख के ही मजा आ जाएगा। मैं हूं Ashish, welcome to my channel Artist By Chance, known for quick and short review. तो raat akeli hai ये फिल्म सस्पेंस थ्रिलर है जिसमें नवाजुद्दीन एक ताकतवर नेता के मर्डर मिस्ट्री को सुलझाएंगे। तो दोस्तों ये फिल्म तो मिस्ट्री थ्रिलर है ही, पर इसी के साथ इसके किरदार भी मिस्टीरियस है, जैसे Radhika Apte कहो या Ila Arun कहो या फिर Shweta Tripathi कहो, सबका अपना एक अलग रवैया है। ऐसे लग रहा है ये फिल्म ऑडियंस को पूरी कहानी में आखिर तक एंगेज रखेगी। इसी के साथ इसमें तिग्मांशु धुलिया और Aditya Srivastava भी है। तो भैया स्टार कास्ट से ही तो आपको अंदाजा लग ही गया होगा कि ये फिल्म एक्टिंग के मामले में तो एक अलग ही लेवल पर होगी। Nawazuddin siddiqui इसमें इंस्पेक्टर जटिल यादव का किरदार निभा रहे हैं, जो एक ईमानदार और निडर ऑफिसर है, और Radhika Apte राधा का किरदार निभा रही है, जो गुस्सैल और धीट है और जो मरने वाले की नवविवाहिता है। इसमें Aditya Srivastava यानी हमारे सीआईडी के अभिजीत का भी अच्छा रोल दिखाई दे रहा है, जो वहां के एक नेता या बड़े आदमी के रूप में नजर आ रहे हैं। बाकी इस फिल्म में सस्पेंस किस हद तक दिखाया जाएगा ये तो फिल्म ही बताएगी। वैसे अगर ये फिल्म थिएटर्स में रिलीज होती तो शायद लो बजट होने के बावजूद काफी अच्छा बिजनेस कर लेती। खैर काफी दिनों बाद नेटफ्लिक्स पर कुछ ढंग की hindi फिल्म आ रही है, जो विद्या बालन के शकुंतला देवी के साथ 31 जुलाई को रिलीज होगी। तो दोस्तों 31 जुलाई को दोनों ही बहुत ही बेहतर फिल्म्स आ रही है। अब देखना यह है कि कौन बाजी मार जाता है। आपको क्या लगता है कौन सी फिल्म ज़्यादा अच्छी रहेगी? आपके व्यूज यहाँ कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। बाकी अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाएं ताकि हमारे वीडियो अपलोड करते ही आपको इसकी जानकारी मिल सके। Thank you.